हेलो दोस्तो आप सब कैसी हो आई हो आप लो अच्छी होगी हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है आज हम कुछ इस टौपिक पर बात करेंगे प्रेगनेंट लोग के लिए कुछ हेलफूल बात है यह लड़की यह हर प्रिगनेंट लोग के मन में आता है कि घर में कोई रिस्टार आप से मिलता है कोई जाने माने लोग मिलते हैं तो आपको गेज करते हैं आपको बताते हैं कि आपके घर में लड़का है यह लड़की है वे आपको बताते भी हैं क्या आपको चेरा देखकर आपके चालना देख कर कि आपके वे घर में लड़का या लड़की आप उन लोग बोलते भी हैं कि आपको लड़का होगा कोई बोले का आपको लड़की होगी कोई बोले का लड़का होगा तो चलिए लक्षन हम बताते हैं कि कौन-कौन सा वे लक्षन है जो आप पता कर सकती कि हमारे गर्व में लड़का या लड़की. आइए चलिए, कोई देर ना किये उए, बगबगा रखना किये हुए, चलिएब बताते ओए, लइक नाही की है, तो लाइक कर दिजे, शियर, कर दिजे और सब्सक्राइब कर दिजे, चलिएए उन लग्छनों के बारे में बात करत किसी को पाता नहीं होता है कि गर्व में लाड़का है या लाड़की, इस वर ही गौड ही जान सकते हैं कि गर्व में क्या है लाड़का है या लाड़की, यह नहीं कि वे बोल दिये तो सच बोल दिये, हम बोल दिये तो सच बोल दिये कि हाँ, अगर हम यह लक्षन बता दिये तो आपके 100% से ऐसा कुछ नहीं है हाँ बैकि इसे मेरे बताने के अनुसार आप लोग को ऐसा हुआ तो सही ही होगा कि मेरा भी दो बच्चा है एक लाड़का एक लाड़की कि वह दोनों में ही भी हम मैथी किये कम पेयर किये हैं कि मेरे लड़का के समय में क्या हो रहा था और लड़की के समय में क्या हो रहा था दोनों में और कि अज मेरे लड़कों क्या क्या लख्चन है कई तरह जाता है तो ऐसे लख्चन दिखाईते तो आपके गर्भ में लड़का है और जिसका चेरा एकदम ग्लो कर रहा है सुन्दर दिक रही है तो उनके गर्ब में लड़की है और बाल से जिनका बाल खुब ग्रोध कर रहा है बढ़ रहे हैं तो उनके गर्ब में लड़का है जिनका बाल एकदम अजब रुखा रुखा टाइप के हो गया है बाल ग्रोध नहीं कर रहा है बाल बहुत जड़ रहे हैं उनके गर्व में लड़की है अगर मीठा मन करें खाने में तो आपके गर्व में लड़का है और हाडवीट से भी पता कर सकते हैं कि आपके गर्व में लड़का है या लड़की आपके हाडवीट 140 से उपर है तो आपको लड़का होगा 140 से नीचे है तो आपकी लड़की होगी मौनिंग सिकनेस से भी पता कर सकते हैं कि आपके गर्व में लड़का है या लड़की कैसे अगर आप मौनिंग में उठती हैं तो आपको एकदम जी मीच लाता है चकर जैसे आते हैं तो आपके गर्व में लड़की होगी अगर मौनिंग में फ्रीस फ्रीस मन लग रहा है एकदम और एकदम अच्छा अच्छा लग रहा है तो आपको उस घर में लड़का है और गाइज में होता है और दोस्तो लाइन पेट में जो एक लाइन से होते हैं एक ब्लैक ब्लैक डार्क अगर वे ज्यादा ब्लैक हुआ तो यह निस्टेट रहेगा और ज्यादा ब्लैक है तो लड़का होगा और कम हलका सब ब्लैक है तो वह लड़की होती है लड़की ही होगी अगर दोस्तों बेबी पांच महीने से गरवती लोगों पांच महीने से जो तीन महीने में चार महीने में सारे चार महीने में जो बेबी मूमेंट करने लगता है पेट में हलचल करने लगता है तो आपके घर में लड़की होगी और फाइब मन्द के पांच महीने के ऊपर जो ह लड़का ही होगा और नीचे 5 मंद के नीचे करेगा वो लड़की होगी ऐसे बोलते हैं गई तो पेट में ज्यादा बच्चा जो बहुत हल चल करता है बहुत ज्यादा हल चल एक्दम एनी टाइम हल चल ही करते रहेगा तभी-कभी लगता है अरे कितना चल रहा है बेबी रात में आप सो भी नहीं सकते इतना बेबी चलता है तो लड़की होगी है लड़का बहुत स्लोग आई बहुत स्लोग दोस्तो चलता है ज्यादा नहीं पेट में चलता है चलता है यह नहीं पूरे नहीं चलता है बट बहुत कम मुमेंट करता है लड़की एक दा मेनी टैम मुमे करिए कग इंका इंकल निकला इंक्व किन निकला हैं यह बोल नहीं सकते कि हंड़ीरट परसेंट सही है ऐसा कुछ नहीं पर हां 99 भी को साइए आजमाया हुआ चीज चाहिए किया तो अपिन आप लोग को साथ हम सहर कर रहा हैं यह नहीं कि हम उठा रहे हैं, बोल दिये, कुछ भी बोल दिये, ऐसा कुछ नहीं है, यह होता है, आपको लोग देखकर भी बता सकते हैं, कि आप प्रेग्नेंट, बहुत जो बुरी दादी, नानी के जबाने के यह सब चल रहा है, देखती है, कोई बोलता है, कोई ताई, लड़की हो गई, ऐसा कुछ नहीं है, बोलने से करने से किसी का कुछ होता, तो लोग बोल के करवा लेते, चलिए यह सब बात पर जादा आप लोग ध्यार ना दिजी, आप लोग प्रेग्नेंसी लाइफ एक दम इंजॉय करिए, फूल इंजॉय करिए, यह नहीं कि पेट म हेलफुल रह साके, अब लोग यह वीडियो देखें तो कुछ आइडिया मिल जाए, अब लोग पहले से थोड़ा गेस कर सकती है, चलिए दोस्तों, बाइब